वेल तो hey guys, welcome to the my channel Manish Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है क्यूएनए वीडियो में। एंड ऑफ कोर्स गुरुवार आ चुका है, क्यूएनए वीडियो का टाइम आ चुका है और आपका स्वागत है। एंड आई होप मैंने आप सभी का क्वेश्चन ले लिया हो, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, रोड टू टेन के चल रहा है भाई, फटाफट सब्सक्राइब करो चैनल को। ओके तो चलते हैं आप सभी के क्वेश्चंस की तरफ आते हैं एंड क्यूएनए का किक ऑफ करते हैं अंकित झा की तरफ से। तो इनका पहला क्वेश्चन है, क्या FIEND आएगा WWE में, उसने क्या रियल में कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है? तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि जो कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग वाली बात होती है वो तो ट्रिपल एच का टाइम चल रहा है फिलहाल के टाइम पे, तो ऑफकोर्स यहाँ पर हमें बातों को तो पूरा खुल के कोई बताने वाला है नहीं, और ऐसी कोई रिपोर्ट्स हमें यहाँ पर जब देखने को मिलती है तो ऑफकोर्स यहाँ पर कहीं ना कहीं कोई ऐसा सोर्स होता है जिससे ये पता चलता है कि हमें WWE में कॉन्ट्रैक्ट साइन करने को लेकर किसी सुपरस्टार के साथ में हलचल देखने को मिली है। तो इसी को लेकर हमें यहाँ पर सोर्सेज की तरफ से रिपोर्ट्स देखने को मिलते हैं और कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है या फिर नहीं किया या फिर बातचीत क्या हुई है, इन सारी चीज़ों के बारे में उतना डिटेल किसी के पास में भी नहीं रहता, क्योंकि ऑफकोर्स यार यहाँ पर जो कि कंपनी और मालिक के बीच में बात हो रही होती है और जो हमें सुपरस्टार है उसके बीच में बात हो रही होती है, तो ऐसे में कॉन्ट्रैक्ट के बारे में डिटेल निकलना बहुत कम ही चांसेस होते हैं। तो ऐसे में जो हमें FIEND है वो ज़रूर बातचीत कर रहे हैं, जो कि ब्रे वाइट जो कि हमें देखने को मिल रहा है ट्रिपल एच के साथ में। तो इसका मतलब यही है कि उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन करने पे चांस ले लिया है और अब हमें यहाँ पर इनकी तरफ से सोर्सेज की तरफ से कंफर्मेशन भी देखने को मिला है। दैट मीन्स कि उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट पे इंक किया है, साइन किया है, तो चांसेस है वो हमें FIEND Bray Wyatt जरूर देखने को मिलेंगे। एंड I know कि आप लोगों के मन में ऐसे क्वेश्चन आएंगे क्योंकि FIEND Bray Wyatt की बात आए एंड डीन एम्ब्रोस की बात आए तो मामला काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव बन जाता है अपडेट्स के मामले में, तो ऐसे में ऑफकोर्स क्वेश्चन तो बनता ही है। सो वैसे नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ चलते हैं, तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है एल्बर्टो नियोसी का। तो इनका पूछना है कि क्या Paul Heyman Brock Lesnar को ज्वाइन करेंगे, क्योंकि ब्रॉक ने हेमन को एफ फाइव दिया था, वो टेलीविजन से गायब हैं, तो क्या ट्रिपल एच वापस से Paul Heyman and Brock Lesnar को रियूनाइट कर सकते हैं just like old time bro, hashtag Q hashtag Normy Wrestling. तो थैंक यू भाई। तो आई थिंक मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ हमें देखने को मिलेगा। ऑब्वियसली यहाँ पर ब्रॉक लेसनर ने एफ फाइव मारा है तो Paul HEMAN के उनके अगेंस्ट जाना चाहिए, और अब उनके साथ मिला देंगे तो भाई ये कोई भी बहुत ही बड़ा सेंस नहीं बनेगा। तो ऐसे में ट्रिपल एच नहीं लगता कि मुझे ऐसा कुछ करने वाले हैं, तो ऑफकोर्स वो हमें Roman Reigns के साथ में ही देखने को मिलेंगे। सो अगले कमेंट की तरफ चलते हैं, तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है मेक जोक अनलिमिटेड का। तो इनका पूछना है कि हैशटैग क्यू एन ए भाई क्या क्लाश एट द कैसल में FIEND का रिटर्न होगा? आ, कुछ कह नहीं सकते भाई, मतलब ट्रिपल एच यहाँ पर अपने अनएक्सपेक्टेड तरीके से रिटर्न करवा रहे हैं, तो ऐसे में हो सकता है कि क्या पता कल के स्मैकडाउन में रिटर्न करते हुए दिखाई दे जाए, या फिर हो सकता है कि हमें directly clash at the castle में या फिर हमें डायरेक्टली ROYAL RUMBLE के अंदर देखने को मिले, तो कुछ भी हो सकता है। एंड नेक्स्ट वन इनका पूछना है कि भाई क्या ऊसोस का टाइटल रेन रेसलमेनिया 39 तक जाएगा, अगर नहीं तो कब तक, कब और किससे हारेंगे? तो मुझे तो लगता है कि रेसलमेनिया 39 तक नहीं जाएगा, ROYAL RUMBLE तक जा सकता है। एंड ROYAL RUMBLE में मुझे लग रहा है कि वहां पर लॉस लेते हुए दिखाई देंगे, ऐसे चांसेस मुझे लग रहे हैं, तो देखते वैसे क्या होता है। एंड नेक्स्ट वन इनका पूछना है कि ब्रो जॉन सीना का रिटर्न कब होगा? तो मैंने आप लोग को अपडेट दिया था जो कि हमें ROYAL RUMBLE के आसपास उनका रिटर्न देखने को मिल जाएगा और वो पूरे रोड टू रेसलमेनिया हमारे साथ होने वाले हैं। Crown Jewel main event, crown Jewel main event I think मुझे लगता है कि रोमन ड्रू या फिर कैरियन क्रॉस, इन्हीं तीनों के बीच में कुछ हमें मेन इवेंट देखने को मिलेगा क्राउन ज्वेल का। एंड नेक्स्ट वन इनका पूछना है कि अब एईडब्ल्यू का खेल खत्म आफ्टर ट्रिपल एच एरा, क्योंकि सभी WWE सुपरस्टार्स आना चाहते हैं वो WWE में, तो ऑफकोर्स यार ये तो बात है, मतलब एईडब्ल्यू का खेल खत्म है। अभी हमें डीन एम्ब्रोज और जो हमें सीएम पंक का राइवलरी चल रहा है जो कि जॉन मॉक्सली और सीएम पंक का, तो अगर इसके दौरान WWE के अगेंस्ट अगर एईडब्ल्यू कुछ नहीं कर पाई तो समझ लेना वो पूरी तरह खत्म है, तो कोई फायदा नहीं, वो एक टीएनए या फिर one of be Impact Wrestling बन जाएंगे। और नेक्स्ट वन इनका पूछना है कि भाई क्या WWE में कहा जाता है कि इस सुपरस्टार ने रेफरी को अटैक किया है और उसको फाइन लगा है, वो रियल होता है या fake like Ronda Rousey suspension? तो भाई ऑब्वियसली वो फेक होता है, वो एक स्टोरी लाइन का पार्ट होता है भाई, तो रियल में ऐसे फाइन नहीं लगता। ओके सो अगले कमेंट की तरफ चलते हैं, तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि अब्बास सोबर का। तो इनका पूछना है कि भाई जान WWE वाले रेफरी को हॉल ऑफ फेम क्यों नहीं बनाते, बताओ प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। तो ऑफकोर्स मैंने सुना है दो तीन रेफरी को बनाया है WWE ने, नाम याद नहीं है, लेकिन रेफरी को भी बनाते हैं हॉल ऑफ फेमर। कुछ रेफरी को नहीं बनाते हैं, कुछ रेफरी जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस होते हैं वो रेफरी हमें हॉल ऑफ फेमर बनते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन यस वो भी सुपरस्टार्स के ही तरीके से हैं, तो उनको भी रेफरी को भी हॉल ऑफ फेमर बनाया जाता है। अगले कॉमेंट की तरफ चलते हैं, तो ये कॉमेंट हमें मिस्टर प्रिंस गेमिंग का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि एमजेएफ WWE में आ सकते हैं क्या? तो ऑफकोर्स भाई कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने के बाद 2024 में मुझे लगता है कि आ सकते हैं, लेकिन अभी कुछ दिनों से ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं एमजेएफ वापस से ऑल एलिट Wrestling के अंदर देखने को मिलेंगे, क्योंकि ब्रिट बेकर की तरफ से हमें जैसा पोस्ट देखने को मिला था लग रहा है कि ऐसा कुछ हो सकता है। तो बट फिर भी देखते वैसे अगर एमजेएफ कभी फ्यूचर में WWE के अंदर आते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि जरूर ये बंदा हमें एमजेएफ जो है वो WWE के अंदर एक ना एक दिन जरूर देखने को मिलेगा। Okay so next one comment की तरफ चलते हैं, तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है नमन सोनी का। तो इनका पूछना है कि रोलिंस का फेस टर्न कब होगा? तो रोलिंस का फेस टर्न इस ईयर के एंड में या फिर हमें 2023 में जरूर देखने को मिल जाएगा। सो अगले कमेंट की तरफ चलते हैं, तो ये कमेंट हमें अंकित गोयल का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि भाई ये बताओ कि अगर THE FIEND रिटर्न करते हैं तो क्या अलेक्सा ब्लिस भी उनके साथ ज्वाइन हो जाएंगी? Please pick my question. तो मुझे नहीं लगता कि अलेक्सा ब्लिस हमें ज्वाइन करते हुए दिखाई देंगी THE FIEND को, and I don't think so कि यहाँ पे ट्रिपल एच ऐसा करने वाले हैं जैसा हमें विंस मैकमैहन के टाइम पे देखने को मिलता था। और यहाँ पर जो अलेक्सा ब्लिस थी वही एक बड़ी रीज़न थी कि हमें जो THE FIEND का कैरेक्टर था वो हमें बर्बाद होते हुए दिखाई दिया था। तो वैसे मैंने पहले कमेंट्स भी देख रखे हैं, ऐसे ही हमें देखने को मिलते थे कि अलेक्सा ब्लिस की वजह से FIEND का कैरेक्टर बर्बाद हुआ है। तो ऐसे में ऑफकोर्स यहाँ पर अलेक्सा ब्लिस को तो एक साथ नहीं लाएंगे, लेकिन अगर कोई ऐसी स्टोरी लाइन मिलती है जिस स्टोरी लाइन के लिए अलेक्सा ब्लिस का यूज़ हो FIEND के साथ में, तो तब शायद से हमें ऐसा कुछ देखने को मिल जाए अगर ट्रिपल एच चाहे तो। तो यस हो सकता है कभी ना कभी हमें इनका रियूनियन देखने को मिल जाए। सो अगले कमेंट की तरफ चलते हैं, तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है जजीब अवान का। तो इनका पूछना है रैपिड फायर, रॉक और ऑस्टिन, ऑफकोर्स यहाँ पे मैं द रॉक को चूज करूंगा, सीना और सीएम पंक सीना, रैंडी और बटिस्टा रैंडी, ट्रिपल एच और शॉन माइकल, ऑफकोर्स यहाँ पे ट्रिपल एच, ब्रॉक और रोमन, तो यहाँ पे मैं पिक करने वाला हूँ वो भी ब्रॉक लेसनर को, अंडरटेकर और केन, तो ऑब्वियसली अंडरटेकर, एज और Jeff Hardy, Edge obviously. And name five superstar WWE matches of all time, five superstar WWE matches of all time, Roman versus Brock SummerSlam 2022, Edge versus of course यहाँ पर मैं पिक करने वाला हूँ जो कि Seth freaking Rollins, Hell in a Cell, and इसके बाद मैं पिक करने वाला हूँ जो कि Triple H versus Undertaker end of an era, and इसके बाद मैं यहाँ पर पिक करने वाला हूँ जो कि of course Brock Lesnar versus Undertaker का मैच, जो कि मैं समर स्लैम में काफ़ी बढ़िया देखने को मिला था एंड ग्रेटेस्ट मैचेस में से तो नहीं काउंट किया जाएगा, लेकिन फिर भी मेरे लिए बेस्ट था। एंड ऑल्सो मैं यहाँ पर एक और मैच को रखना चाहूँगा, AJ Styles versus John Cena को, एंड और भी ऐसे बहुत सारे अच्छे खासे मैचेस हमें देखने को मिले थे। Cody Rhodes versus Seth Rollins भी ले लो, ये भी इसमें एक है। तो वैसे चलते हैं नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है म्यूजिक लवर का। सो इनका पूछना है कि मॉन्टेज फोर्ड का फ्यूचर प्लान। तो ऑफकोर्स भाई फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा ब्राइट होने वाला है, ऐसा सुनने में आ रहा है मॉन्टेज फोर्ड का, और सिंगल्स पुश मिलेगा और हमें यहाँ पर लक्षण भी देखने को मिल रहे हैं। तो ऐसे में हो सकता है कि एंजेलो डॉकिंस रिलीज हो सकते हैं, तो या फिर हो सकता है उनका कैरेक्टर बर्बाद हो जाए, लेकिन ट्रिपल एच के एरा के टाइम पे मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ होगा। लेट्स सी वैसे क्या होता है। नेक्स्ट वन इनका पूछना है कि Rollins versus Reigns Survivor Series में पॉसिबल है? ऑफकोर्स यार पॉसिबल है, रेंस वर्सेस रॉलिंस हमें देखने को मिलेगा, इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं एंड ऐसी रिपोर्ट्स भी हमें देखने को मिली है। एंड रैंडी ऑर्टन कब रिटर्न करेंगे? तो मुझे लगता है कि सर्वाइवर सीरीज के टाइम पे या फिर सर्वाइवर सीरीज के बाद शायद से हमें रिटर्न करते हुए दिखाई दे जाए, या फिर ड्राफ्ट के टाइम पे ऐसा हो सकता है। सो, अगले कमेंट की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें Wrestling फ़ैन का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि first when will Roman Reigns retired. तो Roman Reigns रिटायरमेंट की बात करें तो तुमको रेसलमेनिया 39 के बाद हल्का हल्का महसूस होगा कि अब ये बंदा धीरे धीरे रिटायरमेंट की तरफ जा रहा है। एंड इसके बाद आपको रिटायरमेंट तो अभी नहीं देखने को मिलेगा। ऑफकोर्स हमें Roman Reigns का जो रिटायरमेंट है वो 10 से 15 साल बाद ही देखने को मिलेगा, लेकिन हमें रिटायरमेंट वाली झलक अभी से देखने को मिलेगी रेसलमेनिया 39 के बाद से ही, ये देख लेना, क्योंकि उसके बाद हमें हॉलीवुड में स्विच करने वाले हैं Roman Reigns. And सेकंड इनका पूछना है कि Roman Reigns versus the Fiend match कब होगा? तो अगर करवाना है तो मैं कहूँगा कि भाई क्राउन ज्वेल जैसे इवेंट में, या फिर हो सकता है कि अगर उनको जल्दी बुला रहे तो हो सकता है कि हमें जो सऊदी अरेबिया का कोई एक्स्ट्रा पेपर भी देखने को मिल रहा है उसमें देखने को मिल जाए, या फिर Royal Rumble में। नहीं तो फिर पॉसिबल नहीं है कि हमें फिंड वर्सेस रोमन देखने को मिलेगा, क्योंकि उसके बाद वो हमें पार्ट टाइमर बहुत ही खतरनाक वाले बनते हुए दिखाई दे जाएंगे। तो अगर जल्दी से जल्दी हो सके तो रोमन वर्सेस द फिंड करवा देना चाहिए। थर्ड इनका पूछना है कि क्या Fiend Clash at the Castle के बाद आएंगे? यस, पॉसिबल है। सो, अगले कमेंट की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है Wrestling निखिल टॉक का। तो इनका पूछना है कि भाई please pick my question, three month से पूछ रहा हूँ, will it Roman versus Brock again in WWE? I think no, मुझे नहीं लगता कि अब ट्रिपल एच के एरा के टाइम पे रोमन वर्सेस ब्रॉक अगेन देखने को मिलेगा।
नहीं होगा शायद से, शायद से बोल रहा हूँ इसलिए फिर भी। Okay so next one comment की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है आदित्य गिलबले का। तो इनका पूछना है कि फर्स्ट क्या कैरियन क्रॉस चैंपियन बनेंगे और बनेंगे तो कौन से चैंपियन बनेंगे? तो आई थिंक मुझे लगता है कि वो WWE चैंपियन बन सकते हैं, चांसेस ऐसे हैं, या फिर WWE चैंपियन ही बनेंगे मुझे जहाँ तक लगता है। सेकंड इनका पूछना है कि अब कौन कौन सरप्राइज रिटर्न करके वापस आएंगे। तो भाई बहुत सारे सुपरस्टार्स हैं, लिस्ट काफ़ी लंबी है, बहुत सारे सुपरस्टार हमें सरप्राइज रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे, like Fiend Bray Wyatt and like Johnny Gargano and और मेनी मोर। थर्ड इनका पूछना है कि रॉयल रंबल 2023 प्लान्स, तो मुझे लगता है कि वहाँ पर कोडी रोड्स जीतेंगे एंड बैकी लिंच के प्लान्स क्लियर हैं, तो ऐसा कुछ हो सकता है। फोर्थ इनका पूछना है कि क्या WWE का न्यू एरा शुरू हो गया है? ऑफकोर्स यार न्यू एरा ही है ये पूरा। फिफ्थ इनका पूछना है कि Cody Rhodes WrestleMania 39 plans, by update तो देखने को मिल रहा है कि Roman Reigns versus Cody Rhodes हो सकता है या फिर Cody Rhodes versus Seth Rollins, देखते हैं कौन सा पॉसिबल होता है। ओके तो अगले कमेंट की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है आई लव Normy Wrestling का। तो इनका पूछना है कि फर्स्ट जब एरिक रोवन रिटर्न आएगा तो कौन से ब्रांड में रिटर्न आएगा? तो मुझे लगता है कि स्मैकडाउन में आई थिंक बढ़िया प्लेस रहेगा वो। एंड सेकंड भाई सेमस का मैच क्लैश एट द कैसल में किसके साथ होगा आपके हिसाब से? अगर मेरे हिसाब से अगर चाहो तो मैं चाहूँगा कि भाई सैमी जेन को, सैमी जेन सॉरी सेमस को अगर घुसाना चाहे तो वो घुसा सकते हैं किसके मैच में, शिंस्के नाकामुरा वर्सेस वॉल्टर वाले और मतलब गंथर वाले, और उसके बाद तो मतलब हमें वहाँ पर सेमस ऐड होते हुए दिखाई दे सकते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा ब्रूटल हो सकता है। या फिर हमें सेमस वर्सेस न्यू डे ऐसा कुछ हो सकता है। थर्ड इनका पूछना है कि Seth Rollins की बुकिंग कब अच्छा होगा? आई थिंक मुझे लगता है कि 2023 में Seth Rollins की बुकिंग काफ़ी बढ़िया हो सकती है। फोर्थ इनका पूछना है कि आपके हिसाब से अब रॉलिंस WWE का कौन सा चैंपियनशिप बहुत ज़्यादा डिजर्व करता है? प्लीज़ भाई pick my question. I think मेरे हिसाब से यूनिवर्सल चैंपियनशिप, यूनिवर्सल चैंपियनशिप एक बार फिर से जीतनी चाहिए और Seth Rollins को अपने आप को प्रूव करके दिखाना है। जैसे 2019 में उनको बू मिला था, अब उसी ऑडियंस को प्रूव करके दिखाना है कि हाँ मैं Seth Rollins हूँ और मैं हूँ कौन। ऑफकोर्स यहाँ पर सभी लोगों को पता चल जाएगा ये वाले कैरेक्टर के साथ में। एंड ऑल्सो Seth Rollins भाई बहुत कुछ प्रूव करना है Seth Rollins को, एंड होप करते हैं कि Seth Rollins को वो वाला पुश मिले जब वो ऑडियंस को प्रूव करके दिखाएं, जैसा 2019 में उनको हेट मिला था उस सभी चीज़ों का बदला ले ऑडियंस से। ओके सो अगले कमेंट की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें विजनरी गेमर का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि क्या विंस मैकमैहन फ्यूचर में अपना रिटर्न कर सकते हैं, यस और नो? तो आई थिंक मुझे लगता है कि यस, मे भी हमें विंस मैकमैहन एक बार फिर से देखने को मिल सकते हैं। एज अ मतलब ऑनर नहीं, एज अ ऐसे नहीं मतलब कि हमें देखने को मिल जाए, एज अ सुपरस्टार के तौर पे, जो कि एक अपीयरेंस तो हमें उनका देखने को मिल ही सकता है। Okay so next one comment की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें WWE गेम्स का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि भाई अगले साल रसलमेनिया को रोमन मेन इवेंट करेगा या ब्रॉक? वैसे मुझे पता है कि तुम रोमन बोलोगे, तो ऑफकोर्स भाई Roman Reigns ही, क्योंकि आप लोग देख सकते हो जब हमें Roman Reigns वर्सेस अंडरटेकर देखने को मिला था तो Brock Lesnar वर्सेस गोल्डबर्ग हमें मिड में देखने को मिला था। तो ऐसे में ऑफकोर्स यार यहाँ पर Roman Reigns मेन इवेंट करते हुए दिखाई दे जाएंगे। सेकंड इनका पूछना है कि ब्रॉक लेसनर वर्सेस एज कब होगा?
आई थिंक ये रसलमेनिया में हो सकता है भाई, इस साल रसलमेनिया में ये मैच करवा देना चाहिए। Third, happy Rakshabandhan bro, happy Rakshabandhan सभी लोगों को, सभी लोगों को जो भी वीडियोस देख रहे हैं। एंड फोर्थ, इनका पूछना है कि आज कुछ समझ नहीं आ रहा था, क्या पूछूं, प्लीज़ पिक माय क्वेश्चन। अगर पिक कर लिया तो थैंक यू, नहीं किया तो भी थैंक यू। तो ओके भाई, थैंक यू। अगले कमेंट की तरफ चलते हैं, तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है इनोसेंट रोहन की तरफ से। तो इनका पूछना है कि hashtag Q N A, Q N A, triple H W superstar को फिर से रिपैकेज कर रहे हैं, तो क्या उनके पहले वाले नेम चेंज क्यों नहीं कर रहे हैं, लाइक गंथर, बुच एक्सेट्रा। तो आई थिंक मुझे लगता है कि WWE अभी शायद से नहीं करना चाहेगी गंथर बुच का नेम चेंज। अगर WWE करना चाहती तो होती तो शायद से हमें शुरुआती में देखने को मिल जाता, लेकिन गंथर और बुच आई थिंक मुझे लगता है कि WWE इस नेम को चेंज नहीं करेगी, ये उनके कैरेक्टर के हिसाब से हो चुका है। तो ऐसे में शायद से अब हमें कमी चांसेस है कि इनका नेम चेंज हो। लेकिन अगर ट्रिपल एच को जाके कहेंगे अगर वॉल्टर यानी कि गंथर बनने को, गंथर से वॉल्टर बनने को, तो शायद से हमें ऐसा कुछ देखने को मिलेगा और बुच हमें पिटडन बनते हुए दिखाई देंगे। ऐसे हमें अपडेट्स भी देखने को मिले हैं, तो ऑफकोर्स इनका हमें रिपैकेज देखने को मिलेगा। सो अगले कमेंट की तरफ चलते हैं, तो ये कमेंट हमें प्रो अंकित 786 का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि हैशटैग के बने फर्स्ट ब्रो, क्या फिन ब्रे वाइट यूनाइट होकर ब्लड लाइन से टाइटल ले सकती है? अब क्यों नहीं भाई, मतलब अगर ऐसा कुछ हुआ तो भाई काफ़ी खतरनाक हो सकता है। वाइट फैमिली हम सभी लोग जानते हैं, वाइट फैमिली में फिंड वाला कैरेक्टर और उसके बाद हमें उनके साथ में एरिक रोवन और ब्रॉन स्ट्रोमन, भाई डेडली कॉम्पिटिशन उसों के लिए। इजीली टाइटल हमें क्रॉस ओवर होते हुए दिखाई दे सकता है, हटते हुए दिखाई दे सकता है, सारी टाइटल्स वाइट फैमिली के पास में आ जाएंगी, तो ये भी इंटरेस्टिंग रहेगा। सेकंड इनका पूछना है कि बॉबी लैशली वर्सेस गंथर हो सकता है क्या? यस, इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा रूमर देखने को मिल रहा है, तो चांसेस काफ़ी ज़्यादा कि हमें गंथर वर्सेस जो कि बॉबी लैशली देखने को मिले। ओके, सो अगले कमेंट की तरफ चलते हैं, तो ये कमेंट हमें फुलिक शॉर्ट्स की तरफ से देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि हैशटैग के बने, अगर आपको कोई तीन सुपरस्टार पिक करना का मौका मिला तो AEW में से कौन सा लोगे और आपको तीन ड्रीम मैच देखने के मौका मिलेगा तो किस सुपरस्टार के साथ देखना पसंद करोगे, आपके favourite match of all time? तो तीन सुपरस्टार्स, फर्स्ट मैं अलेस्टर ब्लैक को पिक करूंगा और Aleister Black versus the Fiend मैं देखना चाहता हूं, and Aleister Black versus Demon Finn Balor भी देखना चाहता हूं, तो ये भी काफ़ी बढ़िया ड्रीम मैच होगा। And CM Punk versus Roman Reigns again देखना चाहता हूं, कौन असली नीडल मूवर है। एंड डीन एम्ब्रोज अब जॉन मॉक्सली बन गए तो भाई आओ जरा एक बार फिर से मैच लड़के देखो Roman Reigns से, तो ये भी एक काफ़ी मैच मैं चाहता हूँ कि ये देखने को मिले। तो ये तीन सुपरस्टार्स को मैं पिक करूंगा। और क्रिस जेरिको तो मुझे नहीं लगता कि अब कुछ खास कर पाएंगे, लेकिन फिर भी अगर उनका मैच किसी के साथ देखने को मिलेगा तो Seth Rollins के साथ अगेंस्ट देखना मिलना चाहिए भाई, या फिर केविन ओवेंस के साथ, भाई वो रिटायरमेंट करे तो काफ़ी ज़्यादा मजा आएगा। तो ये तीन मेरे ड्रीम है, तो देखते हैं वैसे क्या होता है। ओके, सो अगले कमेंट की तरफ चलते हैं, तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है बीस्ट स्टेटस का। तो इनका पूछना है कि हैशटैग क्यों बने, जैसे वीर महान वर्सेस गोल्डबर्ग होगा क्राउन ज्वेल में तो कौन जीत सकता है, फुल सपोर्ट। तो आई थिंक मुझे लगता है कि गोल्डबर्ग भाई उसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा है और स्क्वॉश करते हुए दिखाई दे सकते हैं, ऐसा कुछ हो सकता है। सो अगले कमेंट की तरफ चलते हैं, तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है शाहान अफरीदी का। तो इनका पूछना है कि हैशटैग क्यों बने, क्या Solo Sikoa next face of WWE बन सकते हैं समोअन फैमिली से रोमन के हॉलीवुड जाने के बाद?
तो यस, ये तो मैं पहले से ही कहते आ रहा हूँ कि इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं कि Solo Sikoa को WWE पिक करते हुए दिखाई दे सकती है नेक्स्ट फेस ऑफ WWE. लेकिन डर भी लगता है क्योंकि ट्रिपल एच अब क्रिएटिव हेड है, तो ऐसे में एक सुपरस्टार के ऊपर रिलाई नहीं करने वाले हैं, वो बहुत सारे सुपरस्टार को टॉप गाय बनाते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो ऑफकोर्स यहाँ पर मे बी हमें Solo Sikoa, Bron Breakker and और भी बहुत सारे तीन चार सुपरस्टार जो कि टॉप स्टार बनते हुए दिखाई दे जाएंगे। तो ऑफकोर्स वो भी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। And my tribal chief, I love my tribal chief Paul Heyman. Okay भाई, love you tribal chief and love my Paul Heyman bro. Okay so अगले कमेंट की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है जॉय भटनागर का। भाई इसीलिए मैं बोला करता हूँ यार, इतने बड़े लंबे कमेंट मत किया करो, पांच छोटा रखा करो। ऑफकोर्स मतलब वीडियो में पिक करने में अच्छा लगेगा और ज़्यादा टाइम भी नहीं जाएगा, नहीं तो फिर वीडियो बहुत काफ़ी ज़्यादा लंबी बन जाती है। सो इनका पूछना है कि hashtag Q N A hello Normy wrestling motivational speech भैया, road to ten K, are you feeling great? भाई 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 बहुत बढ़िया फीलिंग हो रहा है। Happy, what is your opinion about that? Congrats for me in advance, my question is. तो thank you भाई कांग्रेस करने के लिए। एंड भाई बहुत बढ़िया फील हो रहा है यार, मैं बता नहीं सकता। एंड क्वेश्चन वन इनका पूछना है कि is Bray Wyatt really sign with WWE, if he signed then he comes and reunion with Wyatt family. तो ऑफकोर्स इसके चांसेस हो सकते हैं और ये हमें देखने को मिल सकता है इन फ्यूचर। एंड सेकंड इनका पूछना है कि in future is Bray join Judgment Day cause this team is a horror type faction. तो ऐसे भी चांसेस हो सकते हैं, मे बी ऐसा हमें देखने को मिल जाए। क्वेश्चन थर्ड इनका पूछना है कि Triple H bringing back all release superstar who were release by VKM Vince Kennedy McMahon. तो ऑफकोर्स यहाँ पर मतलब पूरे सुपरस्टार तो नहीं लाते हुए दिखाई देंगे, लेकिन जो इंपॉर्टेंट सुपरस्टार हैं वही सुपरस्टार्स हमें देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन फोर्थ इनका पूछना है कि इस AEW superstar interested to join WWE? Yes, बहुत सारे भाई बैक स्टेज में पूरा हलचल मचा हुआ है, सब लोग मतलब दंगा फसाद कर रहे हैं कि भाई मेरे को WWE में वापस जाने का है। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। भाई दया तो एडम कोल के ऊपर आ रहा है, भाई ने सात आठ साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दिया ऑल एलिट Wrestling के साथ में। <laughs> और नेक्स्ट वन इनका पूछना है कि भाई if you notice Alberto and MJF look like same in attitude max skills, what is your opinion about that? Please pick my question for Q and A. तो I think मुझे लगता है कि बहुत फ़र्क है भाई, एमजेएफ डिफरेंट लेवल का है भाई, एमजेएफ डिफरेंट लेवल का है और एल्बर्टो डेल रियो उतना खास नहीं था, लेकिन एमजेएफ एक अलग ही बंदा है। वो जब भी आता है माइक स्किल माइक लेके माइक लेके जैसे आता है ना भाई बंदा, वो नेक्स्ट डिफरेंट लेवल पे पहुंच जाता है। तो ऑफकोर्स यार एमजेएफ काफ़ी ज़्यादा ऊपर है भाई एल्बर्टो डेल रियो से। नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ चलते तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा था Wrestling एरा का। तो इनका पूछना है कि ब्रो रैपिड फायर, बैक डॉग और tribal chief, of course tribal chief, the Shield और blood line, of course the Shield, and Ambrose और मॉक्सली, तो ऑफकोर्स यहाँ पर मैं पिक करूंगा एम्ब्रोस को। आर्किटेक्ट और मसाया और विजनरी, भाई मसाया भाई वो नेक्स्ट लेवल कैरेक्टर था यार, वापस चाहिए मुझे WWE के अंदर। ट्रिपल एच एरा और मिस्टर मैकमैन एरा, तो अभी तो मैं फिलहाल के टाइम पे मिस्टर मैकमैन एरा के साथ में जाऊंगा, लेकिन चेंज नीड था तो ऑफकोर्स ट्रिपल एच एरा को भी मैं आगे चल के पिक करने वाला हूं। तो अभी फिलहाल के टाइम पे mister McMahon and tribal chief और विजनरी, तो ऑफकोर्स यहाँ पर मैं एक ही को पिक करूंगा, Tribal chief. Okay so next one comment की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है उर्दू कहानी वर्ल्ड का। तो इनका पूछना है कि do you think the Fiend would return and start a feud with Roman? Of course अगर WWE ये आइडिया पिच करती है, प्लान पिच करती है, तो शायद से हमें ऐसा ही देखने को मिले। और टॉप सुपरस्टार हैं और वो भी पास्ट के टॉप सुपरस्टार है, तो टॉप वर्सेस टॉप हमें देखने को मिल सकता है, इसके चांसेस काफ़ी बढ़िया हैं। ओके सो अगले कमेंट की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें इट्स अथर्व का देखने को मिल रहा है। तो इनका पूछना है कि फर्स्ट एटीट्यूड एरा और रूथलेस अग्रेशन एरा। तो ऑफकोर्स यहाँ पर मैं रूथलेस अग्रेशन एरा को चूज़ करूँगा। मैंने एटीट्यूड एरा उतना देखा नहीं है, तो रूथलेस अग्रेशन एरा मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद है, तो रूथलेस अग्रेशन एरा उसको मैंने लाइव भी देखा यार, तो इसलिए ruthless aggression era. Question second इनका पूछना है कि pick one Shawn Michael versus AJ Styles Iron Man street fight और Bret Hart versus Kurt Angle I quit submission match. तो यहाँ पर मैं Shawn Michael versus AJ Styles pick करूंगा भाई, I love that match. And question three इनका पूछना है कि favourite theme song and favourite instrumental theme of any superstar. Favourite theme song मेरे हिसाब से मेरा एज का है, और इंस्ट्रूमेंटल की बात करें तो मतलब जिसमें हमें सिर्फ बजते हुए दिखाई देते हैं इंस्ट्रूमेंटल, तो वो मेरा जो पिक होने वाला है वो Roman Reigns का होने वाला भाई, वो नेक्स्ट नेक्स्ट लेवल पे है। फोर्थ इनका पूछना है कि favourite version of Undertaker. So यहाँ पर मैं पिक करने वाला हूँ ऑफकोर्स अमेरिकन बैडएस को, क्योंकि भाई मैंने जितना भी उस गिमिक को देखा वो वो गिमिक मुझे कूल लगा है भाई, बहुत बढ़िया लगा है। फिफ्थ इनका पूछना है कि top three favourite tag team of all time. First number one पे दी ऊसोस, सेकंड पे the Hardy Boys and third पे Edge and Christian and fourth पे मैं पिक करूंगा चौथा भी भाई डडली बॉयज़, उनको ना पिक करे तो भाई बात नहीं बनेगी। ओके सो अगले कमेंट की तरफ चलते हैं। तो ये कमेंट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि मुआज क्रिकेट अकेडमी का। तो इनका पूछना है कि ब्रदर क्या अब फाइनली वो हमें टाइम आ चुका है जब हमें डीन एम्ब्रोज THE FIEND वापस आएंगे WWE में, और Seth Rollins के फ्यूचर प्लान क्या है ट्रिपल एच के आने के बाद, प्लीज पिक माई क्वेश्चन. तो पिक कर लिया भाई, Seth Rollins के फ्यूचर प्लान हमें 2023 में ही हो सकता है चैंपियन बनते हुए दिखाई दे जाए, वन टाइम हमें चैंपियन जरूर बनते हुए दिखाई देंगे। एंड डीन एम्ब्रोज 2024 तक शायद से रिटर्न करते हुए दिखाई दे जाए। एंड ब्रे वाइट तो यस वो हमें जल्दी देखने को मिलने वाले हैं। ओके सो अगले and last and main event comment की तरफ चलते हैं। तो मेन इवेंट कमेंट हमें देखने को मिल रहा है के एम ए गेमिंग रूम का। तो इनका पूछना है कि हैशटैग कि मैंने hashtag Normy Wrestling first, what you want to see in Clash at the Castle, Roman versus Drew versus Kross और Roman defend two title defend against Kross and one against Drew McIntyre. तो मैं अगर यहाँ पर हॉनेस्टली बताऊं तो मैं देखना चाहता हूँ रोमन वर्सेस क्रॉस का मैच अलग, Roman Reigns versus Drew McIntyre का मैच अलग। ट्रिपल थ्रेट बिल्कुल नहीं जम रहा, वन एंड वन बिल्कुल जम रहा है। एक मैच हमें स्टार्टिंग में देखने को मिल जाए, एक मैच मेन इवेंट में देखने को मिल जाए, ये काफ़ी बढ़िया कॉम्बिनेशन रहेगा। सेकंड इनका पूछना है कि is there any chance of match between Bobby और ब्रॉक एट डे वन? तो ऑफकोर्स बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। थर्ड इनका पूछना है कि tell your five favourite subscriber name. Five favourite subscriber name भाई पिक करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होने वाला है, लेकिन यहाँ पर मैं छोड़ता हूँ आप लोगों के ऊपर, मेरे सभी फेवरेट है, तो भाई एक को पिक करूँगा तो यहाँ पे बहुत ही बड़ा झगड़ा लफड़ा हो जाएगा, तो ऐसे में ऑफकोर्स सभी फेवरेट हो। तो आई होप कि मैंने आप सभी लोगों के कमेंट ले लिए रहेंगे। अगर फिर भी किसी का कमेंट छूट गया तो भाई आई एम सॉरी, मैं ज़रूर आपका कमेंट जो कि अगले क्यू एन ए में ज़रूर ले लूँगा। हर वीकली होता है क्यू एन ए, तो आपका क्वेश्चन पिक होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है, तो ऑफकोर्स अगले क्यू एन ए में जरूर पिक कर लूँगा। आई होप आपने इस क्यू एन ए वीडियो को एंजॉय किया रहेगा, तो भाई एंजॉय किया रहेगा तो यार लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाके जरूर फॉलो भी कर लेना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं, तो ऑफकोर्स भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके सो फिर मिलते हैं वैसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस। पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।